नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज हम लोग जानेंगे rti act 2005, सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत किसी लोक सूचना पदाधिकारी, जन सूचना पदाधिकारी के खिलाफ प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के समक्ष कैसे प्रथम अपील दायर करेंगे तथा प्रथम अपीलीय प्राधिकार कौन हुआ करते हैं, इसके बारे में आज विस्तार पूर्वक जानेंगे। बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो को अवश्य देखें, जिससे आप अपनी समस्या को आसानी से लिखकर प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य करेंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके। यह प्रपत्र 6 है प्रथम अपील हेतु rti act के तहत। आपके पास यह फॉर्म हो तो फॉर्म भरेंगे, ना तो नहीं तो आप सादे कागज़ पर भी साफ-साफ टाइप करवा सकते हैं या हस्तलिखित कर भी प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि किसी लोक सूचना पदाधिकारी के प्रथम अपीलीय पदाधिकारी कौन होते हैं। तो जो भी कार्यालय में आपने लोक सूचना पदाधिकारी को सूचना हेतु आवेदन दिया गया है, उसी कार्यालय का वरिष्ठ पदाधिकारी लोक सूचना पदाधिकारी हुआ करता है, या जिस भी विभाग में आपने rti लगाई है उसी के वरिष्ठ पदाधिकारी प्रथम अपीलीय प्राधिकार के समक्ष आप प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। मैंने डीजीपी कार्यालय के खिलाफ ही यह प्रथम अपील दायर किया था। यह बिहार राज्य से संबंधित है, इसलिए मैंने लिखा सेवा में अपीलीय प्राधिकार पुलिस महानिदेशक का कार्यालय पटना बिहार। इस प्रकार कर आप लिखेंगे। महाशय, चूँकि मुझे कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है, लोक सूचना पदाधिकारी के द्वारा दिनांक दे सकते हैं या कार्यालय का नाम दे सकते हैं। मैं इसके क्षुब्ध हूँ। यह प्रथम अपील आपके समक्ष दायर कर रहा हूँ। अपना नाम पूरा पता लिखेंगे। लोक सूचना पदाधिकारी में नाम में लोक सूचना पदाधिकारी देंगे। यदि आप उनका नाम जानते हो तो नाम भी अवश्य लिख दें। कार्यालय का पता लिख देंगे जिसके लिए आपने सूचना मांगी थी, जिस कार्यालय में आपने सूचना मांगी थी उस कार्यालय का पता लिखेंगे। अगर कोई निर्णय प्राप्त हो तो उस निर्णय का पत्रांक दिनांक देंगे। यदि कोई निर्णय प्राप्त नहीं है सौ समय तो यहाँ लिख देंगे कोई निर्णय प्राप्त नहीं है। प्रपत्र क में जिस दिन आपने आवेदन किया हो वो दिनांक देंगे तथा जो सूचना आपने मांगी होगी 5 में उसका ब्यौरा देंगे।
अवधि जिसके सूचना मांगी गई है, जिस अवधि में आपने तीस दिनों का यह समय रहता है, तीस दिनों पूरा होने की तिथि दे सकते हैं। साथ में प्रपत्र को आवेदन समर्पित करने के तीस दिन के अंदर कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है या कोई निर्णय प्राप्त हुआ हो तो उसके खिलाफ आप pratham appeal दायर हेतु यहाँ पॉइंट टू पॉइंट कुछ लिख सकते हैं। दस रुपये का pratham appeal में भी शुल्क है, उसके बारे में भी लिखा जा सकता है। आठ में तथ्य है, किस तथ्य के कारण आप pratham appeal दायर कर रहे हैं तो लिख सकते हैं। सौ समय सही सूचना उपलब्ध नहीं करवाने के कारण दोषी पर नियमानुसार कार्रवाई कर सौ समय सूचना उपलब्ध कराया जाए। अपील करने की अंतिम तिथि साठ दिन जोड़ लीजिएगा। आपने जो भी आपने आवेदन किया होगा जिस डेट में, उससे साठ दिन की यहाँ तिथि डालना है, या जिस भी पत्रांक दिनांक से लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा आपको झूठी, भ्रामक या अधूरी सूचना दी गई हो, उस पत्रांक दिनांक के तीस दिन के अंदर आप pratham appeal दायर कर सकते हैं। उस तिथि का वर्णन करेंगे। संलग्न में प्रपत्र को की छाया प्रति, डाक रसीद और शुल्क की भी प्रति यहाँ लिख देंगे। अपना साइन, दस्तखत, मोहर जो भी हो आप दे सकते हैं। ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर दे सकते हैं। और प्रत्येक फॉर्म में, प्रत्येक rti आवेदन में यह अवश्य लिखें नोट, यदि यह आपके कार्यालय से संबंधित नहीं है तो इसी धारा छः तीन के तहत संबंधित कार्यालय को स्थानांतरित कर मुझे भी सूचित करें। इस प्रकार हम लोग pratham appeal दायर कर सकते हैं लोक सूचना पदाधिकारी के वरिष्ठ सूचना पदाधिकारी के समक्ष। आशा है आप लोग पूरी तरह समझ गए होंगे pratham appeal कैसे दायर करेंगे। इस चैनल पर तीन प्लेलिस्ट बना हुआ है, must use rti against corruption और हेल्थ इज वेल्थ। आप यूट्यूब चैनल को, इस चैनल को सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट में जाकर अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद।